तो अभी चलिए बात करते हैं fundamental advantages of fundamental analysis. आपको समझ में आ गया Fundamental Analysis किसके लिए करना पड़ता है, लॉन्ग टर्म। लॉन्ग टर्म के लिए आपको जब इन्वेस्ट करना चाहते हैं तभी आपको Fundamental Analysis बेसिकली करना चाहिए। एंड यहाँ पे आप कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, फाइनेंशियल analysis, फिर उसका इकोनॉमी कैसे मूव कर रहा है, उसका मैनेजमेंट कैसा है, इंडस्ट्री कैसे मूव कर रहा है। और यहाँ पे it aids in your development by increasing your knowledge of the business which you are investing, क्योंकि आप एज अ बिजनेस ओनर के हिसाब से आप उस बिजनेस को देखते हैं। ऐसा नहीं है कि भाई इससे दो माल दो रुपये कमा लिया बस हो गया, ऐसा नहीं। मतलब आप देखते हैं कि भाई इस कंपनी में मैं, मैं अगर मालिक होता तो मुझे क्या चाहिए होता, मैं क्या देखता इस कंपनी में, इस कंपनी को मैं अगर खरीदना चाहता। जैसे आप साबुन खरीदने जाते हैं तो आप फॉर एग्जांपल अगर आप घर खरीदने जाते हैं तो बहुत लॉन्ग टर्म आप रिस्क analysis करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप कोई आ, मतलब गर्लफ्रेंड या शादी करना चाहते हैं, लड़का लड़की से शादी करना चाहते हैं, आप analysis करते हैं, उसका पास्ट परफॉर्मेंस देखते हैं, पास्ट देखते हैं कि उसने क्या किया है नहीं किया, अच्छा बुरा सब कुछ देख के उसका मैनेजमेंट स्किल्स, उसका डिसीजन स्किल्स, उसका फ्यूचर, वो किस करियर में है, किस कंपनी में है, वो सब सारा चीज़ एनालाइज करके तो आप शादी करते हैं ना। ऐसा तो नहीं है कि रैंडमली पकड़ के शादी मतलब आपने शादी कर लिया। So this is how it is, right? It enables you to assess management quality in terms of competency and integrity, which is critical in, in uh, determining whether the wealth is created or destroyed in the long run. जैसे बहुत सारी कंपनी जैसे हो गए फ्यूचर, ठीक है, फिर आरकॉम, इन्होंने आपका जो है वेल्थ बहुत डिस्ट्रॉय किया है। तो यहाँ पे मैनेजमेंट अगर सही नहीं था, उनका डिसीजन अगर सही नहीं था, so you will lose your wealth. So just make sure that you are making proper decision, थोड़ा सा analysis करके आप चल रहे हैं, रैंडमली पैसा नहीं डाल रहे। क्योंकि नीचे भी आप जैसे देख रहे हैं ये जो साइड में जो स्क्रॉलर चल रहा है, इसमें भी मैंने ये बताया कि रैंडमली पैसा मत डालो यार, आपका जो है सोच समझ के पैसा डालो, so you will be able to make more and more money. But यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि कंपनी का मैनेजमेंट और उनका अगर डिसीजन मेकिंग अगर गलत होता है तो it can also cause wealth destruction, make sure. And यहाँ पे आपको अलग अलग तरीके के सिस्टम इस्तेमाल करने पड़ेगा, स्टैटिस्टिकल एनालिटिकल टूल आपको इस्तेमाल करना है, क्योंकि जितने टूल आप इस्तेमाल करोगे उतना ही आपको क्लैरिटी मिलेगी, उतना आप फर्दर आप इंटरप्रिटेशन कर सकते हो, आप फर्दर उसका फोरकास्ट कर सकते हो कि भाई कैसे ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा, नीचे जाएगा तो मुझे क्या करना है, ऊपर जाएगा तो मुझे क्या करना है। सो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है।